एक दोस्त होता है जो हर मुश्किल में हमारा साथ देता है तो दूसरी तरफ एक दुश्मन हमें मुश्किल में डालता रहता है दुनिया में ऐसे साथ देश मौजूद है जो भारस से काफी नफरत करते हैं बोमिका में जादा समय ना लेते हुए हम सीधे पॉइंट पर आ जाते हैं नंबर साथ पर आता है औस्ट्रेलिया औस्ट्रेलिया काफी विक्षित देश है औस्ट्रेलिया और भारत की बीच कोई दुश्मनी नहीं है बलकि यह दोनों एक दूसरे के बड़े सख योगी है अगर भविश्य में कभी किसी तीसरे देश के साथ योद्ध हुआ तो दोनों देश एक दूसरे का खुलकर साथ जरूर देंगे पर यहां पर मेन मुद्ध आता है जॉब्स का उस्ट्रेलियंस कहते हैं जो इंडियंस भारी संख्या में उस्ट्रेलिया में रहते हैं वो अपने मेहनत और टैलेंट के दम पर उस्ट्रेलिया में आसानी से जॉब पा लेते हैं और उस्ट्रेलियंस को बेरुज़गार रहना पड़ता है और उस्ट्रेलियन्स भारती योवा से काफी जादा नफरत करते हैं नंबर 6 पर आता है श्रिलंका श्रिलंका और भारत दोनों एक दूसरे का पड़ोसी है फिर भी इन दोनों देशों में कोई खास सम्मंद नहीं है श्रिलंकांस तमिल लोगों से काफी नफरत करते हैं श्रिलंकांस कहते हैं जो तमिल लोग भारत से श्रिलंका बसे हैं वे श्रिलंका के डवलप्मेंट को रोक रहे हैं तभी श्रिलंकांस तमिल लोगों को जान से मार देते हैं और सिलंकन्स भारतिय लोगों से भी काफी नफरत करते हैं नमबर पाच पराता है बांगलादेश बांगलादेश शुरुवात से ही यारोप लगाता है कि भारत उनके देश के डेबलमेट में कोई मदद नहीं करता अगर भारत उनकी थोड़ी सी मदद करते तो बांगलादेश काफी अच्छे से गुरो कर सकता है पर बीते कुछ सालों में इन दोनों देशों के रिष्टों में काफी सुधार हुआ है पर फिर भी बांगलादेश की भाह संक्यक आबादी हिंदों से काफी नफरत करती है पहले बांगलादेश में 27 परतिशत हिंदों थे अब मात्र उसाथ परतिशत से भी कम है यह बांगलादेश का बरताव साब दिखाता है नमबर चार पर आता है नेपाल नेपाल और भारत के बीच रोटी बीटी का संबन्द है दोनों देशों का कल्चर एक है दोनों देशों के लोग एक पुसर को खुब पसंद करते हैं पर बीते कुछ समय से नेपाल की सरकार भारत के साथ कैसा बरताब कर रही है यह हम भली भाती जानते हैं पर यह वैवाहार शत्रू शमतूल्य ही तो है नमबर तीन पर आता है टर्की टर्की और भारत की बीच कोई सीमा नहीं लगती मगर फिर भी और ना ही कभी इन दोनों देशों में यूद हो है मगर फिर भी इन दोनों देशों में संबंद अच्छे नहीं है टर्की हमेशा हर अंतराश्ट्री मंच पर भारत का विरूद करता और यह बिडम बना तो देखिए कि हमारे ही देश के कुछ लोगों को भारत में डर लगता है और उन्हें टर्की जाकर सुकुन मिल जाता है नंबर दो पर आता है पाकिस्तान हमें पता है कि बहुत से यूट्योबर्स ने आपको बता-बता घर पका दिया होगा तो फालतु में हम अपने एकम्मे पड़ेशी के उपर समय वरबाद ना करते हुए आगे बढ़ते हैं नंबर एक पर आता है चीन चीन और भारत का रिष्टा हजारों सालों से चला रहा है पर पहले की चीन में और अभी की चीन में बहुत भर्क है सब्यों पहले ये दोनों देश एक दूसरे के बड़े सही होगी थे पर अब ये दुश्मन बन चुके हैं बीते कुछ दश्मों में चीन ने काफी तेजी से बहुत तरकी कर ली है और भारत भी अब उसी रास्ते पर चल पड़ा है भारत में बढ़ते मेनफेक्चरिंग और एक्सपोर्ट को देखते हुए चीन अंदर से काफी बुखलाया हुआ है और चीन जानता है कि एशिया में सिर्फ भारत ही उसे रोक सकता है चीन हर बार एलेसी के इस पार घुसपैट करने की कुशिश करता रहता है और हाल ही में हुए गलवान घाटी की घटना ने चीन और भारत के संबंदों के और भी बिगार के रख दिया है और भाविश्य में इन दोनों देशों के संबंद और भी निचले स्तर पर जाने की उम्मीद है और बड़े युद की भी संभावना है खेर जो भी हो भारत से नफरत करने वालों के नाम आप कॉमेंट में दो शब्द जरूर लिखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूले क्योंकि दा प्लानेट इन हिंदी आपके लिए ऐसे ही रोचक वीडियो जलाता रहेगा